आप सभी को मेरा नमस्कार। आपके अपने YouTube channel CK Hindi Sagar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कक्षा आठ के विद्यार्थी, आज आप लोग अध्याय नौ पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है Mitrata. तो विद्यार्थीगण, इस अध्याय में बताया जाएगा कि एक अच्छा मित्र कैसा होता है। तो देखिए, यहाँ पे आपको एक मनोरम चित्र दिखाई दे रहा है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, एक अच्छा चित्र है। चलते हैं आगे की ओर लेकर आपको, जहाँ से आप पढ़ पाएंगे और समझ पाएंगे। चलते हैं, प्रारंभ करते हैं। जब कोई युवा पुरुष अपने घर से बाहर निकलकर बाहरी संसार में अपनी स्थिति जमाता है, तब पहली कठिनाई उससे मित्र चुनने में पड़ती है। यदि उसकी स्थिति बिल्कुल एकांत और निराली नहीं रहती तो उसकी जान पहचान के लोग धड़ाधड़ बढ़ते जाते हैं और थोड़े ही दिनों में कुछ लोगों से उसका हेलमेल हो जाता है। यह हेलमेल बढ़ते बढ़ते मित्र, Mitrata के रूप में परिणत यानी बदल हो जाता है, परिणत हो जाता है यानी बदल जाता है। मित्रों के चुनाव की उपयुक्तता पर उसके जीवन की सफलता निर्भर हो जाती है, क्योंकि संगीत का गुप्त प्रभाव हमारे आचरण पर बड़ा भारी पड़ता है। हम लोग ऐसे समय में समाज में प्रवेश करके अपना कार्य आरंभ करते हैं जब हमारा चित्त कोमल और हर तरह का संस्कार ग्रहण करने योग्य रहता है। हमारे भाव अपरिमार्जित और हमारी प्रवृत्ति अपरिपक्व रहती है। हम लोग कच्ची मिट्टी की मूर्ति के समान रहते हैं, जिसे जो जिस रूप में चाहे उस रूप में ढाले, चाहे राक्षस बनाए चाहे देवता। ऐसे लोगों का साथ करना हमारे लिए बुरा है। पहला, जो हमसे अधिक दृढ़ संकल्प के हैं, क्योंकि हमें उनकी हर बात बिना विरोध के मान लेनी पड़ती है। पर ऐसे लोगों का साथ करना और भी बुरा है जो दूसरा, जो हमारी ही बात को ऊपर रखते हैं, क्योंकि ऐसी दशा में न तो हमारे ऊपर कोई नियंत्रण रहता है और न हमारे लिए कोई सहारा रहता है। दोनों अवस्थाओं में जिस बात का दोनों अवस्थाओं में जिस बात का भय रहता है उसका पता युवकों को प्रायः बहुत कम रहता है। यदि विवेक से काम लिया जाए तो यह भय नहीं रहता, पर युवा पुरुष प्रायः विवेक से काम विवेक से कम काम लेते हैं। कैसे आश्चर्य की बात है कि लोग एक घोड़ा लेते हैं तो उसके सौ गुण दोषों को परख कर लेते हैं।
पर किसी को मित्र बनाने में उसके पूर्व आचरण और स्वभाव आदि का कुछ भी विचार और अनुसंधान नहीं करते। वे उसमें सब बातें अच्छी ही अच्छी मानकर पूरा विश्वास जमा देते हैं। हंसमुख चेहरा, बातचीत का ढंग, थोड़ी चतुराई या अब आगे चलते हैं आप लोगों को लेकर अगले पेज पर। साहस, यही दो चार बातें किसी में देखकर लोग चटपट उसे अपना मित्र बना लेते हैं। हम लोग यह नहीं सोचते हैं कि मैत्री की यानी मित्रता की उद्देश्य क्या है, क्या जीवन के व्यवहार में उसका कुछ मूल्य भी है। यह बात हमें नहीं सूझती कि यह ऐसा साधन है जिससे आत्मशिक्षा का कार्य बहुत सुगम हो जाता है। एक प्राचीन विद्वान का वचन है, विश्वास पात्र मित्र से बड़ी भाई अच्छा रहती है। अरे मतलब एक विश्वास पात्र मित्र है तो उसे बहुत बड़ी रक्षा होती है। जिसे ऐसा मित्र मिल जाए उसे समझना चाहिए कि खजाना मिल गया। विश्वास पात्र मिल मित्र यदि आपको मिल गया तो समझ लो खजाना मिल गया। विश्वास पात्र मित्र जीवन की एक औषधि है। हमें अपने मित्रों से यह आशा रखनी चाहिए कि वे उत्तम संकल्पों से हमें दृढ़ करेंगे, दोषों और त्रुटियों से हमें बचाएंगे, हमारे सत्य, पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुष्ट करेंगे। जब हम कुमार्ग पर जब हम कुमार्ग पर पैर रखेंगे तब वे हमें सचेत करेंगे। जब हम हतोत्साहित होंगे तब हमें उत्साहित करेंगे। सच्ची मित्रता में उत्तम वैद्य की सी यानी सच्ची मित्रता में उत्तम वैद्य जैसी निपुणता और परख होती है। अच्छी से अच्छी माता का धैर्य, मतलब माता के जैसा धैर्य रहता है अच्छे मित्र में, और कोमल हो और कोमलता होती है। ऐसी ही मित्रता का ऐसी ही मित्रता करने का प्रयत्न प्रत्येक व्यक्ति को करना चाहिए। छात्रावस्था में मित्रता की धुन सवार रहती है, मित्रता हृदय से उमड़ पड़ती है। पीछे के जो स्नेह बंधन होते हैं उनमें न तो उतनी उमंग रहती है न उतनी खिन्नता। बाल मैत्री में जो मग्न करने वाला आनंद होता है वह और कहाँ। यानी मतलब जब बचपन में जो मग्न करने वाला आनंद था वह अब कहाँ है। कैसी मधुरता और कैसी अनुरक्ति, कैसा अपना कैसा कैसा आपकी विश्वास कैसा आपकी विश्वास होता है। हृदय से कैसे कैसे उद्गार निकलते हैं। वर्तमान कैसा आनंदमय दिखाई पड़ता है और भविष्य के संबंध में कैसी लुभावने वाली कल्पनाएं मन में रहती हैं। सहपाठी की मित्रता इस उक्ति में हृदय के कितने भारी उथल पुथल का प्रभाव उथल पुथल का भाव भरा हुआ है।
किंतु जिस प्रकार युवा पुरुष की Mitrata स्कूल के बालक की Mitrata से दृढ़, शांत और गंभीर होती है, उसी प्रकार हमारी युवावस्था के मित्र बाल अवस्था के मित्रों से कई बातों में भिन्न होते हैं। मैं समझता हूँ कि मित्र चाहते हुए बहुत से लोग मित्र के आदर्शों की कल्पना मन में करते हैं, करते होंगे, पर इस कल्पित आदर्श से तो हमारा काम जीवन के झंझटों में चलता नहीं। सुंदर प्रतिभा, मनभावनी चाल और स्वच्छंद प्रकृति, ये ही दो चार बातें देखकर Mitrata की जाती है। पर जीवन संग्राम में साथ देने वाले मित्रों में इनमें से कुछ अधिक बातें होनी चाहिए। मित्र केवल उसे नहीं कहते जिसके गुणों की तो हम प्रशंसा करें, हम स्नेह न कर सके। मतलब प्रशंसा करें गुण का, लेकिन उसे हम प्रेम न कर सके, मित्र उसे नहीं कहते। जिससे अपने छोटे छोटे काम ही काम निकालते जाए, पर भीतर ही भीतर घृणा करते रहें। मित्र सच्चे पथ प्रदर्शक के समान होना चाहिए, यानी अच्छा रास्ता दिखाने वाला होना चाहिए मित्र, जिस पर हम पूरा विश्वास कर सके। मित्र भाई के समान होना चाहिए। किसके समान? भाई के समान, जिसे हम अपना प्रीति पात्र बना सके, यानी प्रेम के पात्र बना सके। हमारे और हमारे मित्र के बीच सच्ची सहानुभूति होनी चाहिए, यानी दुख में दिलासा देने वाला। ऐसी सहानुभूति जिससे एक के हानि लाभ को दूसरा अपना हानि लाभ समझे। मित्र का कर्तव्य इस प्रकार बताया गया है। उच्च और महान कार्यों में इस प्रकार सहायता देना, मन बढ़ाना और साहस दिलाना कि तुम अपने सामर्थ्य से बाहर काम कर जाओ। यह कर्तव्य उसी से पूरा होगा जो दृढ़ चित्त और सत्य संकल्प का हो। इसीलिए हमें ऐसे ही मित्रों की खोज में रहना चाहिए जिनमें हमसे अधिक आत्मबल हो। हमें उनका पल्ला उसी तरह पकड़ना चाहिए जिस तरह सुग्रीव ने राम का पल्ला पकड़ा था। मित्र हो तो प्रतिष्ठित, शुद्ध हृदय के हो, मृदुल और पुरुषार्थी हो, शिष्ट और सत्यनिष्ठ हो, जिससे हम अपने को उनके भरोसे पर छोड़ सके और यह विश्वास कर सके कि उनमें कि उनसे किसी प्रकार का धोखा न होगा। जो बात ऊपर मित्रों के संबंध में कही गई है वह जान पहचान वालों के संबंध में भी ठीक है। जान पहचान के लोग ऐसे हों जिनसे हम कुछ लाभ उठा सके, जो हमारे जीवन को उत्तम और आनंदमय बनाने में कुछ सहायता दे सके। यद्यपि यानी फिर भी, यद्यपि उतनी नहीं जितनी गहरी मित्र दे सकते हैं। मनुष्य का जीवन थोड़ा है, उसमें खोने के लिए समय नहीं है। यदि क, ख और ग यानी मोहन, सोहन और रोहन, मतलब किसी का नाम ले लीजिए, मोहन, सोहन और रोहन हमारे लिए कुछ नहीं कर सकते, न कोई बुद्धिमानी या विनोद की बातचीत कर सकते, मतलब हंसी की बातचीत कर सकते, न कोई अच्छी बात बतला सकते, न सहानुभूति द्वारा हमें ढाढ़स बता सकते हैं यानी दिलासा, न हमारे आनंद में सम्मिलित हो सकते हैं, न हमें कर्तव्य का ध्यान दिला सकते हैं। तो तो ईश्वर हमें उनसे दूर ही रखे। आज कल जान पहचान बढ़ाना कोई बड़ी बात नहीं है। कोई भी युवा पुरुष ऐसे अनेक युवा ऐसे अनेक युवा पुरुषों को पा सकता है जो उसके साथ थिएटर देखने जाएंगे। कहाँ जाएंगे? थिएटर देखने जाएंगे, नाच रंग में जाएंगे, सैर सपाटे में जाएंगे, भोजन का निमंत्रण स्वीकार करेंगे। यदि ऐसे जान पहचान के लोगों को कुछ हानि न होगी तो लाभ भी न होगा, पर यदि हानि होगी तो बहुत बड़ी भारी होगी। कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है। यह केवल नीति और सद्वृत्ति का ही नाश नहीं करता, बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी, जो उसे दिन रात अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी। एक होता है उन्नति, एक होता है अवनति। उन्नति मतलब आगे बढ़ना, अवनति मतलब पीछे। और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाले बाहु के समान होगी, यानी भुजा के समान, जो उसे निरंतर उन्नति की ओर उठाती जाएगी। इंग्लैंड के एक विद्वान को युवावस्था में राज दरबारियों में जगह नहीं मिली। कहाँ पे? इंग्लैंड में। इस पर जिंदगी भर वह अपने भाग्य को सराहता रहा, यानी कोसता रहा। बहुत से लोग तो इसे अपना बड़ा भाई दुर्भाग्य समझते, पर वह अच्छी तरह जानता था कि वह वहाँ वहाँ वह बुरे लोगों की संगति में पड़ता, जो उसकी आध्यात्मिक उन्नति में बाधक होते। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके घड़ी भर के साथ से ही बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है, क्योंकि उनके ही बीच में ऐसी ऐसी बातें कही जाती हैं जो कानों में नहीं पड़नी चाहिए। चित्त पर ऐसे प्रभाव पड़ते हैं जिनसे उसकी पवित्रता का नाश होता है। बुराई अटल भाव धारण करके बैठती है। बुरी बातें हमारी धारणा में बहुत दिनों तक टिकती है। इस बात को प्रायः यानी अक्सर सब लोग जानते हैं कि भद्दे व फूहड़ गीत जितनी जल्दी जितनी जल्दी ध्यान पर चढ़ते हैं, उतनी जल्दी कोई गंभीर या अच्छी बात नहीं है। एक बार एक मित्र ने मुझसे कहा, उसने लड़कपन में कहीं से बुरी बात, बुरी कहावत सुनी थी, जिसका ध्यान वह लाख चेष्टा करता है यानी प्रयास करता है कि न आए, पर वह बार बार आता है। जिन भावनाओं को हम दूर रखना चाहते हैं, जिन बातों को हम याद नहीं करना चाहते, वे बार बार हृदय में उठते हैं और भेदती हैं।
अतः तुम पूरी चौकसी रखो, यानी चौकन्ना रहो। ऐसे लोगों को साथी न बनाओ जो अश्लील, अपवित्र और फूहड़ बातों से तुम्हें हंसाना चाहें। सावधान रहो, ऐसा न हो कि पहले पहल तुम इससे एक बहुत सामान्य बात समझो और सोचो कि एक बार ऐसा हुआ फिर ऐसा न होगा। अतः तुम्हारा चरित्र बल का ऐसा प्रभाव पड़ेगा कि ऐसे बातें बकने वाले आगे चलकर आप सुधर जाएंगे। नहीं, ऐसा नहीं होगा। मतलब ऐसा मत सोचिए कि आगे चलकर सुधर जाएंगे, तो ऐसा नहीं होगा। जब एक बार मनुष्य अपना पैर कीचड़ में डाल देता है तब फिर वह यह नहीं देखता कि वह कहाँ और कैसी जगह पर रखता है। धीरे धीरे उन बुरी बातों में अभ्यस्त होते होते तुम्हारी घृणा कम हो जाएगी। पीछे तुम्हें उन्हें चिढ़ न मालूम होगी, क्योंकि तुम यह सोचने लगोगे कि चिढ़ने की बात ही क्या है। तुम्हारा विवेक कुंठित हो जाएगा और तुम्हें भले बुरे की पहचान न रह जाएगी। अंत में होते होते तुम भी बुराई के भक्त बन जाओगे। अतः हृदय को उज्जवल और निष्कलंक रखने का सबसे अच्छा उपाय यही है कि बुरी संगति की छूत से बचो। एक पुरानी कहावत है, काजल की कोठरी में कैसे ही सयानो जाए, एक लिख काजल की लागी है पर लागी है। कहने का अर्थ यह है कि अंधेरी कोठरी में भला कोई कैसे समझदार हो सकता है। अंधेरी कोठरी में कोई कैसे समझदार हो सकता है। और यदि रास्ता अंधेरामय है तो उसे अंधेरा ही अच्छा लगेगा। यदि वह अंधेरे रास्ते पे चलना चाहता है केवल, तो उसे अंधेरा ही अच्छा लगेगा। तो विद्यार्थीगण देखिए, यहाँ पे कुछ शब्दार्थ दिए गए हैं। आप लोग वीडियो को रोक करके भली भांति शब्दार्थ को लिख लेंगे। आप लोगों के साथ जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में। और देखिए, सबसे पहली बात क्या है, आप लोग इस कहानी को अच्छे से सुन लीजिए, समझ लीजिए। आप लोगों को व्हाट्सएप के माध्यम से आप लोगों के पास इसका पीडीएफ फाइल आप लोगों को मिल जाएगा। आप लोग इसे पढ़ लीजिए और पढ़ने के बाद इसी अध्याय के कुछ प्रश्नों के उत्तर होंगे जो आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखने होंगे। तो विद्यार्थीगण जल्द मिलेंगे, इसी अध्याय के कुछ प्रश्न उत्तर होंगे। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।